लेकिन अब बात करेंगे tcs की। दरअसल कमजोर नतीजों के बाद tcs के Stock पर दबाव है। रिजल्ट्स आने के बाद ब्रोकरेज शेयर पर बुलिश हैं, क्या वजह है बताएँगे हर्षदा सावंत। बताइए हर्षदा।
यहाँ पर थोड़ा सा मिक्स बैग जरूर देखने को मिला है। दो ब्रोकरेजेस हैं जो कह रहे हैं पचास पांच हजार के ऊपर ये Stock जाता हुआ दिखाई देगा, तो कुछ ने न्यूट्रल का कॉल दिया है। आ, सबसे पहले सबसे अग्रेसिव कॉल जो है वो मोतीलाल ओसवाल का है 5400। जेपी मॉर्गन कह रहा है कि ये आउट परफॉर्म करेगा Stock, 5100 का टारगेट है। जेफरीज की तरफ से जो बाय कॉल है वो 4735 पर टारगेट रख रहे हैं और एचएसबीसी कह रहा है 4550 का टारगेट रहेगा। नोमुरा न्यूट्रल है 4150 के लिहाज से। अब सबसे बुलिश मोतीलाल ओसवाल इसीलिए है क्योंकि उनको लग रहा है कि जो बीएसएनएल का जो आ, ऑर्डर इनके हाथ लगा वो ग्रोथ को फ्यूल करता हुआ दिखाई देगा। ध्यान रखिएगा अब इस क्वार्टर में कि इंडिया बिजनेस ने सबसे शानदार रेवेन्यू कमाया है, उस लिहाज से एक अच्छी खासी स्थिति बनती हुई दिखाई दी है। भले ही इस क्वार्टर में मार्जिन्स नरम पड़े हैं, लेकिन आगे आगे जैसे बिजनेस पिकअप करेगा तो मार्जिन में भी Recovery की उम्मीद जताई जा रही है। कुछ और लार्ज डील का रैंप अप एफ वाई ट्वेंटी फाइव में रेवेन्यू को सपोर्ट करने वाला है। यहां पर नोमुरा ये भी कहता है लार्जली देखिए सिग्निफिकेंट मार्जिन मिस रहा है, लेकिन पाइपलाइन जो है वो रिकॉर्ड हाई लेवल्स के आसपास ही दिखाई दे रही है। टीसीवी मॉडरेट है लेकिन एक कंफर्टेबल बैंड के बीच में है, यानी कि यहां से आगे अगर ये इनकी जो थर्ड पार्टी कॉन्ट्रैक्ट्स के मार्जिन्स में प्रेशर बनता हुआ दिखाई दिया है, अगर वो सिकुड़ता है प्रेशर तो स्थिति बेहतर होती हुई दिखाई देगी और मार्जिन थोड़े से हायर साइड पर आते हुए दिखाई देंगे। एक चीज आपको ध्यान में रखना है कि इस समय कंपनी के लिए बीएफएसआई धीरे-धीरे करके टर्न अराउंड दिखाने लगा है। अब वहां पर अगर कोई एक बड़ी ट्रांसफॉर्मेशनल डील आ जाती है तो कंपनी के लिए वो पूरा एक्सेस तेजी की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इस समय इसीलिए ब्रोकरेजेस की थोड़ी सी आप कह सकते हैं बंधी हुई राय है और इंडिया बिजनेस के पर्सपेक्टिव से सबसे ज्यादा बुलिश व्यू मोतीलाल का उभर कर आया है।
थैंक यू हर्षदा ये ब्रोकर रिपोर्ट्स बताने के लिए। और tcs के कमजोर नतीजों के बाद एसबीआई सिक्योरिटीज के सनी अग्रवाल ने कहा है कि आईटी में डिमांड को लेकर स्थिति साफ नहीं है। मिड कैप आईटी में फर्स्ट सोर्स परसिस्टेंट सिस्टम पसंद है।
एक मैं क्लैरिफिकेशन देना चाहूँगा कि यहाँ जिसे भी आईटी में अब व्यू लेना है या पोजीशन लेना है तो थोड़ा सा होराइजन लंबा रखना होगा, क्योंकि जो एक नैरेटिव बना था क्वार्टर वन के बाद डिमांड एनवायरनमेंट को लेके इम्प्रूवमेंट होगा, वो कहीं ना कहीं थोड़ा कॉशियस नजर आ रहा है अभी भी। तो जो व्यू है थोड़ा सा लंबा लेना होगा। और अगर मुझे यहाँ कोई कंपनी चूज करनी होगी तो rather than going for tier one IT company में टीयर टू आईटी कंपनी पे फोकस करना चाहूँगा, जहाँ रिलेटिवली ग्रोथ बेहतर है। Companies like Firstsource Limited और फॉर दैट मैटर परसिस्टेंट, इनके ऊपर मेरी ज्यादा रिकमेंडेशन रहेगी rather than going for tier one company.
चलिए रुक रहे इसी के साथ एक ब्रेक के लिए। ब्रेक के उस पर बात करेंगे बंधन बैंक और कमिंस की, दोनों पर ही ब्रोकरेज रिपोर्ट्स का रिएक्शन देखने को मिल रहा है। क्या है डिटेल रिपोर्ट्स, एक छोटे से ब्रेक के बाद।